हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। आप सब कैसे हैं? मैं आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे और आपकी गार्डनिंग भी बहुत अच्छे से चल रही होगी। वीडियो की शुरुआत बहुत ही खूबसूरत रेड कैलनकोई प्लांट के साथ। देखिए पूरा प्लांट फूलों से भरा हुआ है और ये हाइब्रिड वैरायटी का प्लांट है जिसमें डबल पेटल के फ्लावर्स आते हैं। मेरे पास तीन कलर्स वैरायटी में इसके प्लांट हैं फ्रेंड्स, रेड, येलो और ऑरेंज। और इजीली कटिंग से प्रोपोगेट हो जाता है यह प्लांट और बहुत ही सुंदर फ्लावर्स आते हैं। लंबे समय तक इसके फ्लावर प्लांट पर बने रहते हैं। लगभग डेढ़ से दो महीने तक इसके प्ला, फ्लावर प्लांट पर ताज़ा बने रहते हैं। तो इस प्लांट को आप ज़रूर लगाइए। और आज मैं जिस प्लांट के बारे में आपसे बात करूँगी वो बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट जरबेरा है फ्रेंड्स। तो वीडियो में एंड तक बने रहें और पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल बटन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए सबसे पहले जरबेरा के कलेक्शन देख लेते हैं। मेरे पास छः कलर्स वैरायटी के फ्लावर्स आने वाले जरबेरा के प्लांट हैं और ये सारे प्लांट मेरे दो साल पुराने हैं फ्रेंड्स। और जरबेरा की प्रोपोगेशन सीड से और प्लांट को डिवाइड करके की जाती है। नर्सरी से भी बना बुनाया प्लांट आपको मिल जाएगा, थोड़ा सा कॉस्टली आता है इसका प्लांट। हंड्रेड रुपीज़ से शुरू होता है फ्रेंड्स और प्लांट देख देख के डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ तक इसके प्राइस नर्सरी में मिलते हैं और बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है। इसके फ्लावर्स लंबे समय तक प्लांट पर बने होते हैं और यहाँ पर आप देख रहे हैं वो ऑरेंज कलर का टिश्यू कल्चर वाला जरबेरा का प्लांट है। इस प्लांट की खास बात यह है कि इसके जो फ्लावर होते हैं वो एक साथ आठ दस फ्लावर खिलते हैं। देख रहे हैं फ्रेंड्स, पांच फ्लावर तो खिले ही हैं और मैं आपको इसके बर्ड्स भी दिखाती हूँ। छोटे छोटे बर्ड्स बने हुए हैं प्लांट पर। ये देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये इस तरह से चार पांच बर्ड्स भी लगे हैं इसमें। और इसके जो फ्लावर होते हैं वो छोटी स्टिक में ही खिलते हैं, ज़्यादा लंबी इसकी स्टिक नहीं निकलती फ्लावर स्टिक। और लंबे समय तक इसके फ्लावर ताज़ा बने रहते हैं, बिल्कुल प्लास्टिक के फूल की तरह दिखते हैं। इस प्लांट की मिट्टी को वेल ड्रेन बनानी चाहिए, फंगस का अटैक जल्दी होता है इसमें। तो आप एक हिस्सा कंपोस्ट, एक हिस्सा मिट्टी और एक हिस्सा रेत मिलाकर अच्छी भुरभुरी मिट्टी तैयार करके प्लांट को लगा सकते हैं फ्रेंड्स। और यदि आप नर्सरी से प्लांट लेके आते हैं और उसे रिपॉटिंग करते हैं तो फंगीसाइड पाउडर ज़रूर ऐड, ऐड करिए पॉटिंग सॉइल में। और साथ ही प्लांट को थोड़ा सा गमले में थोड़ा सा ऊपर करके लगाइए फ्रेंड्स, क्योंकि इसके जड़ के पास से ही पत्तियां निकलती हैं तो पत्ती मिट्टी में नहीं दबना चाहिए, नहीं तो फंगस लग जाता है प्लांट में और धीरे-धीरे हमारा प्लांट ख़राब होने लग जाता है। वाटरिंग की जब हम बात करते हैं तो इसको ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती इस प्लांट को। तो आप जब भी इसमें पानी डालें तो देख कर डालें, जब इसके मिट्टी की ऊपरी परत एक इंच तक ड्राई लगे तभी आप वाटरिंग करिए।
और गर्मी के दिनों में इसको ग्रीन नेट के नीचे रखना है फ्रेंड्स। वैसे तो ये परमानेंट प्लांट है, लेकिन जहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, वहाँ समर में यह प्लांट सरवाइव नहीं कर पाता। मैं छत्तीसगढ़ से हूँ तो मेरे यहाँ यह प्लांट गर्मी में भी सरवाइव कर कर जाता है, लेकिन थोड़ी सी केयर करनी पड़ती है उस समय। और उसके बाद जैसे ही अक्टूबर का महीना आता है तो आप इसकी जो पॉटिंग सॉइल है, गमले की मिट्टी, उसको पूरा चेंज कर दीजिए और उसी समय चाहे तो आप डिवाइड करके एक प्लांट से दूसरे प्लांट, दो प्लांट भी बना सकते हैं। मैंने किया है ऐसा, दो तीन प्लांट को मैंने डिवाइड करके एक से ज़्यादा प्लांट बनाए हैं। तो इस तरह से आप इसकी केयर कर सकते हैं। फर्टिलाइज़र के रूप में हैवी फीडर प्लांट है तो महीने में दो बार आप इसको फर्टिलाइज़र दीजिए, वर्मी कंपोस्ट या फिर काउडंग कंपोस्ट। लिक्विड फर्टिलाइज़र के रूप में आप एन पी के उन्नीस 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 का स्प्रे कर सकते हैं और मिट्टी में भी डाल सकते हैं। और इंसेक्ट का अटैक होता है तो समय समय पर आप नीम ऑयल का स्प्रे ज़रूर करिए फ्रेंड्स, पंद्रह दिनों के गैप में। तो यह प्लांट बहुत अच्छे से चलेगा। सनलाइट इसको कम से कम पाँच छः घंटे की चाहिए होती है तो ऐसे लोकेशन में रखिए जहाँ चार पाँच घंटे की सनलाइट इसको मिलती रहे। तो यही आज आप लोग के साथ शेयर करना था। बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है। स्टिक में इसके फ्लावर आते हैं। जब इसके फ्लावर कंप्लीट हो जाए तो इसके जो स्टिक है उसको आप कट करके हटा दीजिए, तभी वह अच्छे से ग्रोथ करेगा और नए नए बर्ड्स प्रोड्यूस करेगा और अच्छी फ्लावरिंग करेगा फ्रेंड्स। तो यही आज का वीडियो आप लोग के साथ शेयर करना था। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं एक नए प्लांट के साथ और एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग। आज संडे भी है फ्रेंड्स, तो आज मैं संडे अपडेट का वीडियो नहीं शेयर कर पाऊँगी। आज का वीडियो मेरा यही था। Thank you.